कि दिल्ली में समराच अकबर शाह ने बहुत कोशिश की कि उसको खर्च की रकमजादा दी जाए लेकिन अंग्रेज उसे इसके बदले नीचा दिखाने की कोशिश करते रहे वे अकबर शाह का अपमान करने लगे इससे अकबर शाह और उसके साथियों में अंग्रेजों के लिए नफरत बढ़ने लगी सन अठावा सो सेंटीस में अकबर शाह की मृत्ती हो गई उसका बेटा बहादुर शाह अपने पिता के सिंगहासन पर बैठा समराथ बहादुर शाह ने भी अपने खर्श की रकम को बढ़वाना चाहा लेकिन उसे जवाब मिला अगर आप अपने बचे खुचे अधिकार कमपनी को सौप दे तो आपके खर्श की रकम बढ़ा दी जाएगी लेकिन बहादुर शाह ने इसे नहीं माना इससे जहां बहादुर शाह के दिल में अंग्रेजों के प्रती नफरत बढ़ी वहीं अंग्रेज इस कोशिश में लग गए कि किसी तरह दिल्ली की बादशाहत कोई क्यों न खत्म कर दिया जाए बहादुर शाह ने ये भी चाहा कि बेगम जीनत महल के पुत्र जमाबख्त को युवराज न्युक्त कर दिया जाए बेगम जीनत महल एक योग के बेगम थी उनमें संगठन शक्ती बड़ी जबरदस थी इसलिए अंग्रेज उनसे घवराते थे और उनकी कोई बात मानने के लिए तैयार न थे जाहिर है कि बेगम जीनत महल के शहजादे जमाबख्त को वो कैसे युवराज बनने देते बात्शा बहादुर्शा ने अपने शहजादों के दस्तखतों से अंग्रेजों को खत भिजवाया कि वे चाहते हैं कि शहजादे जमाबख्त को युवराज बना दिया जाए इस पर अंग्रेजों ने एक नई चाल खेली उन्होंने एक शहजादे मिर्जा कोयाश को अपनी ओर मिला लिया उससे ये समझोता कर लिया कि उसे केवल शहजादा कहा जाएगा वो दिल्ली का किला खाली कर देगा और सिर्फ पंद्रा हजार रुपए मासिक पेंशन लेगा अंग्रेजों ने सन 1856 में बहादुर्शा को भेट और नजर देना बंद कर दिया उन्होंने गवर्ना जनरल की मोहर पर से दिल्ली समराट का विशेश सेवक शब्द निकाल दिये बहादुर्शा की खुले आम उपेक्षा होने लगी कंपनी का जुसिक्का बहादुर्शा के नाम पर ढ़ाला जाता था वो भी बंद कर दिया गया बहादुर्शा के साथ होने वाले इस दुर्वैवार का फल ये हुआ कि बहादुर्शा और दिल्ली की जनता में वित्रों के चिंगारी भड़क उठी इसी चिंगारी ने 1857 में ज्वालाओं का रूप ले लिया था 1857 जबकि भारतिय स्वतंत्रता संग्राम शुरू हुआ। लेकिन ये संग्राम किसी एक घटना का परिनाम न था, बलकि भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के बढ़तेवे प्रभाव और अंग्रेजों द्वारा किये जा रहे जुल्मों का फल था। एक और दिल्ली के समराच बहादुर्शा जफर के मन में अंग्रेजों के प्रती खोर ख्रणा बैठ चुकी थी। तो दूसरी तरफ वो हर समय इसी चिंता में डूबे रहने लगे कि किस प्रकार मुल्क से अंग्रेजों को निकाला जाए। उधर अवत में नवाब वाजिद अलिशाह का शासन समाप्त करने के लिए अंग्रेजों ने वाजिद अलिशाह को बहुत बदनाम किया। सच तो यह है कि वाजिद अलिशाह ने कद्दी पर बैठते ही सेना को सुधारने के लिए बड़े कड़े नियम बनाए थे। वे रोज सवेरे अपनी सेना से कवायत करवाते थे और खुद भी घोड़े पर मौजूद रहते थे। कंपनी के अफसरों को नवाब की हरकते भला कैसे पसंद आती। लॉड डलहाउजी की आग्या से लखनव का रेजिडेंट आउटरम वाजिद अलिशाह से मिलने आया है। नवाब साहब कंपनी के गवर्नर जनरल लाट डलहाउजी चाहते हैं कि आप इस कागस पर दस्थखत कर देंगे। क्या लिखा है इसमें। आप खुच पढ़ दीजीए। मैं वाजिद अलिशाह खुशी से अपनी सल्टनत कंपनी को देने के लिए प्राजी हूँ। नहीं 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 अरगस नहीं। आपका भलाई शीम है कि आप दस्थखत कर दें। कंपनी सरकार से जगड़ा करना अच्छा नहीं। ले जाएए इसे और कंपनी सरकार को हमारा फैसला सुनाती ची। तीन दिन बाद कंपनी की सेना लखनव के महल में जबरदस्ती खुश गई। महलों को लूटा गया। बेगबो का अपमान किया गया। वाजिद अलिशाह को कैद करके कलकत्ते भेश दिया गया। लौट डलहाउसी की अपहरण नीती ने भी 1857 की क्रांती के बीच बोई थे। डलहाउसी ने भारती नरेशों पर ये पाबंदी लगाई थी कि अगर उनके अपना पुत्र न हो तो वे कंपनी की मनजूरी के बिना किसी को गोद लेकर राच्चे का उत्र अधिकारी नहीं बना सकती। अपनी इस नीती के जरिये डलहाउसी ने किसी न किसी बहाने से बहुत से रियासतों को कंपनी के अधिकार में ले लिया था। सतारा, पंजाब, नाकपुर, सिक्किम, संबलपुर आधी रियासते इसी तरह ली गई। किन्तु सबसे विस्फोटक स्थिती उत्पन हुई जासी में। जासी के राजा गंगादर राव की मृत्यू 21 नवंबर 1853 को हुई। मृत्यू से पहले उन्होंने अपने ही कुल के एक बालक दामोदर राव को गोद लिया था। और कंपनी को इसकी सूचना दी थी। लेकिन लौड डलहाउजी तो जासी को हडपना चाहता था। 13 मार्च 1854 को एक ऐलान द्वारा जासी की रियासत जबरदस्ती कंपनी के राज में मिला ली गई। जासी की रानी लक्ष्मी बाई ने डलहाउजी के आदेश का कड़ा विरोत किया। उधर दक्षण में पेश्वा बाजी राओ के गोद लिये पुत्र नाना सहाब के साथ भी कंपनी सरकार कुछ कम अन्याय न कर रही थी। इससे नाना सहाब के दिल में अंग्रेजों के लिए ख्रणा पैदा हो गई। 1857 की स्वतंत्रता क्रांती का एक कारण ये भी था कि अंग्रेजों ने भारतियों के धार्मिक मामलों में हस्तक शेप करके लोगों को अपने खिलाफ कर लिया था। इससे चारों और असंतोष फैल चुका था। देश के तमाम वीर नेता वित्रोह के लिए तयार थे। जहासी की रानी लक्षमी बाई, तात्या टोपे, बिहार केसरी बाबू कुवर सिंग, नाना सहाब पेश्वा, सभी के दिल में क्रांती की आग सुलक चुकी थी। किया और क्रांती के लिए उन्हें तयार किया। उधर बिठूर में नाना सहब के सरहकार अजिमुल्ला खाने क्रांती के लिए एक गुप्त संगठन बनाया। और इस तरह दिल्ली के बादशा बहादुर्शा जफर के छंडे के नीचे मिलकर विद्रोह करने का निश्चे किया। इस विशाल गुप्त संगठन के लिए धन की कमी न थी। पैरकपुर से बेशावर तक और लखनव से सतारा तक। हजारों राष्ट्रिय फकीर और साथू खूम खूम कर एक एक गाउं और एक एक पल्टन में स्वदंतृता संग्राम का प्रचार करने में जुट गए थे। उस समय क्रांती के पाच मुख्य केंद्र थे। दिल्ली, बिठूर, लखनव, कलकत्ता और सतारा। क्रांती के इस प्रचार में तमाशा, पवाडो, लावनियों और कचपुतलियों, नाचकों आधि का सहारा भी लिया गया। फकीर और साधू प्रचारकों को सवारी के लिए हाथी और मदद के लिए सिपाही दिये गए थे। सन 1857 के शुरू के दिनों में नाना सहाब और अजिमुल्ला खां तीर थियात्रा के बहाने बिठूर से निकले। नाना सहाब का भाई बाला सहब भी उनके साथ था। सबसे पहले ये लोग दिल्ली पहुँचे। लाल किले के दीवाने खास में सम्राठ बहादुर्शा, बेगम जीनत महल और दिल्ली के मुखे नेताओं के साथ इन लोगों की गुप्त मंद्रणाएं हों। इसके बाद नाना सहाब अमबाला लखनव। कालपी होते हुए बिठूर पहुचे। सन 1857 की क्रांती के लिए नेताओं ने अपने संगठन के दो मुख्य चिन तै किये थे। कमल का फूल और रोटी। कमल का फूल उन सब पल्टनों में घुमाया जाता था जो इसमें शामिल थी। किसी एक पल्टन का सिपाही फूल लेकर दूसरी पल्टन में जाता था। उस पल्टन भर में हाथों हाथ वो फूल सब के हाथों से निकलता था। जिसके हाथ में वो सबसे अंत में आता था, उसका कर्तवे होता था कि वो अपने पास की दूसरी पल्टन तक उस फूल को पहुँचा दी। इसका गुप्त अर्थ ये लिया जाता था कि उस पल्टन के सब सिपाही क्रांती के लिए तयार है। इस तरह से हजारों कमल पेशावर से बैरकपुर तक तमाम पल्टनों में खुमाए गए। रोटी को एक गाउं का चौकिदार दूसरे गाउं के चौकिदार के पास ले जाता था। उस चौकिदार का करतव्य होता था कि वो उस रोटी में से थोड़ी सी खुद खाकर बाकी गाउं के दूसरे लोगों को खिला दे। फिर गेहूं या दूसरे आठे की उसी तरह की रोटियां बनवा कर वो अपने पास के गाउं तक पहुँचा दे। इसका मतलब ये होता था कि उस गाउं की जनता राष्ट्रिय क्रांती में भाग लेने के लिए तैयार है। नाना सहाब की यात्रा के दौरान ही सारे देश में क्रांती का दिन 31 मई तै किया गया था। किन्तु इस तिथी की सूचना हर केंद्र के केवल मुख्य मुख्य नेताओं को और हर पल्टन के तीन तीन अफसरों को दी गई थी। बाकी लोगों से कहा गया था कि वे अपने नेताओं के संकेत का इंतजार करें। उधर बैरकपुर्चावनी में एक विस्फोट अखतना हुई। अरे पंडित जी जर अपना लोटा तो देदो पानी पीना है। मैं अपना लोटा कैसे दे सकता हूं अशुद नहीं हो जाएगा। अरे अब जात पात का घमंद छोड़ो पंडित जी। तुम्हें शायद मालूम नहीं हैं। अब तो तुम्हें अपने दातों से गाय और सुवर की चर्बी काटनी होगी हां। क्या बक्ते हो। सही कह रहा हूं पंडित जी। अब जो नए कार्टूस बने हैं। उनमें जान बूज कर ये दोनों चीज़ें लगाई जा रही हैं। गाय और सुवर की चर्बी लगे कार्टूसों ने उस समय की हिंदुस्तानी फौज में चिंगारी का काम किया। फरवरी 1857 में बैरकपुर चावनी के 19 नंबर पल्टन के सिपाहियों को नए कार्टूस दिये गए। सिपाहियों ने उन कार्टूसों को इस्तेमाल करने से मना कर दिया। 19 नंबर पल्टन में एक सिपाही था मंगल पांडे। वो इस घटना से बहुत भरा हुआ था। 29 मार्च 1857 को पल्टन को परेड मैदान पर बुलाया गया। अभी पल्टन आकर खड़ी हुई थी कि अपनी भरी हुई बंदूक लेकर मंगल पांडे सामने कूद पड़ा। और चिला चिला कर कहने लगा। भाईयो आओ आप पीछे क्यों रहते हो। आओ मैं आपको धर्म की सोगन दिलाता हूँ। आजादी पुकार रही है कि हम फोरण अपने धोखे बाद दुश्मनों पर हमला बोल दें। रुकने का समय नहीं है। सार्जंट मेजर हूसन ने आदेश दिया के मंगलपांडे को गिरफतार कर लिया जाए। पर सिपाही एक बार मंगलपांडे को देखते, और एक बार अंग्रेज अफसर को। अगले ही क्षण मंगलपांडे की बंदूख से गोलियां चल पड़ी। मेजर ह्यूसन की लाश वहीं गिर पड़ी लेफटनेन बॉक भी मरा नहीं था उसने मंगल पांडे पर पिस्तोल से पुछ पर मंगल पांडे बच गई इसके बाद मंगल पांडे तलवार निकाल कर बॉक पर तूट पड़े और उसे मार दिया के थोड़ी देर में एक और अंग्रेज अफसरक्राया उसने पांडे पर हमला करना चाहा तो एक सिपाही ने बंदूग का कुंदा उसके सर पर दे मारा सारे सिपाही चिला उठे मंगल पांडे को हाथ मिस्प लेकिन सिपाही कुछ नहीं बोले। जब मंगल पांड़े ने देखा कि सिपाही कुछ नहीं कुछ नहीं कर रहे हैं और वह अंग्रेश संकों से खिर गया है। तो उसने अपने सीने में बंदूग ताग ली। आध वहीं गिर पड़े। पर مरे नही Rules मंगल पांडे को गिरफतार कर लिया गया और अस्पताल में उनका इलाज हुआ झाल यदेते अनका कर लिया उनका इलाज हुआ जान